तो ये अपना part 2 है संघवाद का, चैप्टर नंबर 7 पॉलिटी, ठीक है। ये part 2 है, क्या है? part 2 है। तो इसमें क्या पढ़ना है हमें, संघवाद क्या है। तो संघवाद मैंने पहले बता दिया था, एक से अधिक स्तरों पर सरकार का होना संघवाद कहलाता है, ठीक है। इसमें भारत में 3 स्तर पे है, मिनिमम 2 होना चाहिए, लेकिन भारत एक कदम आगे रहता है, हम दुनिया से हमेशा एक कदम आगे, आगे रहते हैं, इसीलिए भारत में 3 स्तर पे सरकार है। कौन कौन से? केंद्र स्तर पे, ठीक है, दूसरा है राज्य, फिर है पंचायती राज्य व्यवस्था, जिसको हम लोकल सरकार कहते हैं, पंचायती सरकार कहते हैं। तो संघवाद क्या है समझा दिया, ठीक है। सोवियत संघ भी ना एक प्रकार का संघ था जिसका विघटन हो गया, जिसका विघटन हो गया कब? 1991 में। समाजवाद के विचारधारा पे ये निर्मित था, बना हुआ था, ठीक है। ये 1917 में बना। कब बना? 1917 में। जब क्लास ट्वेल्थ में जाओगे ना, पॉलिटी के चैप्टर पहला, दूसरा और तीसरा इसी पे मिलेगा। जो पॉलिटी का जो बुक है विश्व, समकालीन विश्व में राजनीति, पहला, दूसरा, तीसरा, इसी आपको संघवाद सोवियत संघ पे मिलेगा, तब उसको बारे में आप पढ़ेंगे। हालांकि वीडियो बना रखा है, अगर देखना है एक कदम आगे रहना तो देख सकते हो, ठीक है। तो भारत के बाद संघवाद कैसा है? देखिए भारत में जो संघवाद आया ना 1950 में आया। कब आया? 1950 में आया, जब संविधान हमारा लिख गया तब। लेकिन संघवाद की जो विशेषता है ना, ये बहुत पहले आ चुकी थी, लेकिन मॉडर्न दुनिया के अंदर जो हमारी जो दुनिया चल रही है उसमें जो ग्रेट, क्या बोले इसको, ग्रेट दादा है जो है अमेरिका, ये अमेरिका के अंदर संघवाद सबसे पहले आया था, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर जो लिखित संविधान है, लिखित संविधान वो किसका है? आपका अमेरिका का है। तो आप सबसे पहले आपका संघवाद कहाँ पर आया? तो अमेरिका के अंदर आया, ठीक है। तो संघवाद में क्या होता है? तो मैंने पहले बताया था एक से अधिक स्तरों पर सरकार का होना संघवाद कहलाता है। इसको लिखते भी रहिए। दोहरी पहचान होती है, इसमें क्या होती है? दोहरी पहचान। अब समझाता हूँ कैसे। हालांकि दोहरी नागरिकता अलग चीज़ है, दोहरी पहचान अलग है। जैसे कि हम लोग पहले क्या है? भारतीय है। क्या है? भारतीय है। उसके बाद क्या है? कोई बिहारी हो सकता है, मतलब ये गलत सेंस में नहीं है, मतलब मैं खुद बिहार से हूँ तो बिहारी का मतलब जो बिहार में रहने वाले लोग हैं, ठीक है, समझ में आ गया। या फिर वो उत्तर प्रदेश का हो सकता है, आप ठीक है, पंजाब के हैं तो पंजाबी बोल देते हैं, ठीक है, हरियाणा का तो हरियाणवी बोल देते हैं, हरियाणा भी बोल सकते हैं, राजस्थान के हैं तो राजस्थानी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमारी पहचान भी क्या होती है? अलग-अलग होती है। जैसे कि सपोज करिए जब आईपीएल होता है, आईपीएल देखते होंगे बॉयज, है ना, तो हम बिल्कुल अलग-अलग हो जाते हैं कि भैया मैं उत्तर प्रदेश के हूँ तो लखनऊ सुपर जायंट को सपोर्ट करूँगा, ठीक है। अगर मैं हैदराबाद मतलब आंध्र प्रदेश से हूँ तो हैदराबाद को सपोर्ट करूँगा, पंजाब से हूँ तो किंग्स इलेवन पंजाब का। तो हम भारत में ही बढ़ जाते हैं, भारत में ही बढ़ जाते हैं। कोई दिल्ली का है तो मुंबई को सपोर्ट करता है, ठीक है। जो मुंबई का हो सकता है कोलकाता को सपोर्ट करे, जो कोलकाता का है वो चेन्नई सुपर किंग्स को सपोर्ट करे, ठीक है, समझ में आ रहा है। इस प्रकार से लोग क्या करते हैं, बट जाते हैं, हमारी दोहरी पहचान हो सकती है, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम भारतीय होते हैं, India versus Pakistan, India versus पाकिस्तान, हम सब भारतीय एक हो जाते हैं। हम सब भारतीय क्या हो जाते हैं? एक हो जाते हैं, ठीक है। जहाँ पर भी हमें एकता की बात आती है तो हम वहाँ भारत के लोग एक हो जाते हैं। जैसे ही पाकिस्तान को पेलने की बात आए तो हम लोग क्या हो जाते हैं? एक हो जाते हैं। वैसे हम लोग तो क्या है, कोई मराठी है, कोई गुजराती है, कोई बिहारी है, कोई बंगाली है, ठीक है। लेकिन जैसे ही पाकिस्तान को या किसी को ठोकने की बात आती है, हम वहाँ पे भारतीय हो जाते हैं। चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। तो हमारी दोहरी पहचान हो सकती है, तिहरी पहचान भी हो सकते हैं, ठीक है, चौथी पहचान भी हो सकता है। पहचान को आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। अभी तक इंसान ने ना तय नहीं कर पाया वो इंसान है कि वो मतलब भारतवासी है या पृथ्वीवासी है, वो समझ ही नहीं पाया, ठीक है। तो हालांकि संविधान यहाँ पे हमें दोहरी चीज़ों के बारे में पढ़ना है। जब आप कॉलेज में जाओगे तो इस पर पूरा आपको पहचान पे अस्मिता बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? अस्मिता बोलते हैं, पूरा बुक पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। संघवाद की दूसरी फीचर है कि यहाँ पे लिखित संविधान होना चाहिए। लिखित संविधान क्यों जरूरी है? ताकि किसके पास कितनी शक्तियां हैं वो संविधान में पहले से ही लिख दी गई है। जैसे जितने भी धर्म है, जो धर्म होते हैं उनकी धार्मिक किताब होती है, कौन क्या कर सकता है कौन क्या नहीं कर सकता वो कहाँ लिख देते हैं? आपकी धार्मिक किताब में। वैसे ही हमारे संविधान में लिख दिया जाता है। इन संघवाद के अंदर संविधान बहुत जरूरी है। अगर संविधान, अगर उस देश में संघवाद है तो वहाँ पे संविधान का होना, लिखित संविधान का होना बहुत जरूरी है। जैसे आपका यूके, यूके बोले तो ब्रिटेन, ब्रिटेन के अंदर लोकतंत्र है, सब चीज़ है, स्वतंत्र न्यायपालिका भी है, सब चीज़ है, लेकिन वहाँ पे लिखित संविधान नहीं है, इसलिए वहाँ पर संघवाद नहीं है। तो पूछता है किस देश के अंदर संघवाद नहीं है, अगर पेपर में आता है तो आप ब्रिटेन कहोगे, तो क्यों है, नहीं है वहाँ पर संघवाद? कि सर वहाँ पे लिखित संविधान नहीं है। स्वतंत्र न्यायपालिका मैंने समझा दिया था, विधायिका और कार्यपालिका से बिल्कुल मुक्त होना, उसे हम स्वतंत्र न्यायपालिका कहते हैं। आर्टिकल कौन सा बताया था? फिफ्टी बताया था। इसको पढ़ना और समझ लिया बहुत है, ठीक है। भारतीय संविधान में संघवाद, यानी भारतीय संविधान, भारतीय जो संविधान है वो लिखित संविधान है और हमने लिख दिया है किसका क्या कर्तव्य होगा, कार्य होगा, ठीक है, कौन क्या कर सकता है कौन क्या नहीं कर सकता है, किसके पास कितनी पावर होगी, वो कहाँ पे लिखा हुआ है? संविधान में लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें अनुसूची सात है, पूछता है अनुसूची सात का संबंध किससे है, तो उसमें संघवाद लिख देगा, न्यायपालिका देगा, बहुत सारी चीज, चुनाव दे देगा, फलाना ढिमकाना, ठीक है। तो आप किस पे टिक करेंगे? संघवाद पे आप टिक करेंगे। समझ में आ गया। फिर आता है शक्ति विभाजन, शक्तियों को बांट देना, शक्तियों को बांट देना, और संघवाद यही कहता है शक्ति विभाजन। ये कौन से भाषा से आया है? तो लैटिन भाषा से आया हुआ। इसका मतलब ही होता है शक्तियों को बांटना। तो किसमें बांटते हैं? संघीय सरकार वर्सेस राज्य सरकारें, ठीक है। संघीय सरकारें वे सरकारें होती है जो पूरे देश को रिप्रेजेंट करती है। जैसे कि भारत के अंदर अभी बीजेपी है, वो किसको रिप्रेजेंट करती है? पूरे भारत को करती है। यानी संसद है वो किसको रिप्रेजेंट करता है? पूरे भारत को करता है। और जो राज्य में है विधानमंडल है या विधानसभा है, वो अपने अपने राज्य का, जैसे यूपी का अलग है, बिहार का अलग है, पंजाब का अलग है, राजस्थान का अलग है, गोवा का अलग है, सिक्किम का अलग है, छत्तीसगढ़ का अलग है। छत्तीसगढ़ गया सबसे बढ़िया है ना।
और हमारी पहचान भी अलग होती है, एक बिहारी सौ पे भारी, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, ठीक है। तो हमारी अलग अलग पहचान भी हो जाती है ना, दोहरी पहचान। लेकिन जब हम भारतीय कहते हैं तो भारतीय नागरिक ही होते हैं उस समय, ठीक है। हालांकि हमें भारतीय पहला होना चाहिए, उसके बाद हमें हिंदू मुस्लिम, ठीक है, बिहारी, ऊपर उत्तर प्रदेश वाले, फलाना ढिमकाना बाद में होना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया? तो संघ सरकार और केंद्र सरकार समझ में आ गई, यहाँ पे शक्तियों का बंटवारा है। लेकिन भारतीय संविधान के अंदर सन उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर, ठीक है, एक संविधान संशोधन किया गया, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां, आपका चैप्टर का जो नेक्स्ट पार्ट है इसी पर है, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां एंड सेवेंटी फोर। इसमें क्या है, स्थानीय शासन, क्या आया, स्थानीय शासन, यानी इसको हम पंचायत या लोकल गवर्नमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, लोकल गवर्नमेंट आया, ठीक है। विवादों की स्थिति में यानी संघ सरकार और आपका राज्य सरकार किसी मुद्दे को लेकर लड़ जाए, यानी केंद्र अपनी बात कहे और राज्य सरकार अपनी बात कहे, तो बीच में आता है न्यायपालिका। न्यायपालिका क्यों, वहाँ पे स्वतंत्र होता है, ना तो ये केंद्र की सुनता है ना तो आपका, ए, आपका राज्य का सुनता है। किसका सुनता है, तो संविधान का सुनता है, और संविधान के हिसाब से ये न्याय करता है, कौन सही है कौन गलत है। तो न्यायपालिका इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो संविधान के अंदर तीन सूचियां हैं। कितनी सूचियां हैं, तीन सूची। पहला है संघ सूची, इसको केंद्र सूची कहते हैं। क्या कहते हैं, केंद्र सूची। जैसे भारत के अंदर ना जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, संविधान के अंदर ना सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं लिखा हुआ है, उसके जगह हमने लिखा है यूनियन गवर्नमेंट। क्या लिखा है, यूनियन गवर्नमेंट लिखा है। अभी एक केस हुआ था, बहुत इंटरेस्टिंग केस है। अगर आप पे, पेपर वीडियो देखते हैं, पता नहीं कौन से वीडियो देखते हैं, अगर आप अच्छी वीडियो देखते हैं तो उसमें तमिलनाडु सरकार ने कंप्लेन किया कि आप केंद्र सरकार ना कहें, हमें यूनियन गवर्नमेंट कहें। क्या कहें, यूनियन गवर्नमेंट करके लिखते थे वो, है ना, कि आप हर जगह केंद्र सरकार कहना गलत है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट कहीं नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, भारत के संविधान में। वो क्या लिखा है, यूनियन गवर्नमेंट लिखा हुआ है। सही समझ में आ गई। तो संघ सूची में क्या है, संघ सूची में वो सारे विषय आते हैं, इंपॉर्टेंस लिस्ट में विषय आते हैं जिस पर केवल संसद कानून बना सकती है, जैसे कि सुरक्षा, जैसे आर्मी हो गया, जैसे आपने एयरफोर्स है, ठीक है, तो आपने सुना होगा Indian air force, Indian navy सुना होगा, इंडियन आर्मी सुना होगा, कभी नहीं सुना होगा बिहार आर्मी नहीं सुना होगा, रेजिमेंट अलग चीज़ होते हैं, ठीक है, लेकिन आपने आर्मी सुना होगा तो Indian army, Indian air force, Indian navy सुना होगा, ठीक है। परमाणु सुरक्षा, परमाणु सुरक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है। परमाणु एक प्रकार का बम होता है, बम और बिजली दोनों है, बम और बिजली दोनों है, किसके नियंत्रण में है, तो संघ सूची में है। जैसे मान लीजिए कि पाकिस्तान रोज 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 लड़ता रहता है, ठीक है, हम पाकिस्तान का इसलिए एग्जाम्पल लेते हैं क्योंकि उसको हमने बहुत सारी पीट रखा है। चाइना का इसलिए नहीं लेते, चाइना हमसे पावरफुल है और हमेशा ऐसे ही होता है, जो आपसे जो पावरफुल होता है ना उसको पीटने की आप बात नहीं करते, उससे दोस्ती की बात करते हैं, ठीक है। जो आपका कमज़ोर होता है उसको हम पीटने की बात करते हैं, तो हम इसीलिए सारे टीचर जो भी होता है वो पाकिस्तान का लेता है, पाकिस्तान को इसीलिए बनाया ताकि हम लोग मजे ले सकें, ठीक है, चीज़ समझ में आ गया। तो परमाणु जो था, मान लीजिए उत्तर प्रदेश योगी के पा, पास हो जाता परमाणु बम, वो कल को किससे मार देता, आपका पाकिस्तान पे मार देता। इसीलिए समझदार लोगों के पास होना चाहिए। तो ये किस में है, संघ सूची में है। चीज़ समझ में आ गई। फिर आता है विदेशी मामले, किस देश से हमारा कैसा संबंध रहेगा ये संसद तय करती है, ना कि आपका राज्य। फिर आता है युद्ध, किसी देश से युद्ध करेगा नहीं करे, कहाँ पर है ये आपका ये आपका संघ सूची में। फिर आता है बैंकिंग, ठीक है, जैसे कि आरबीआई का नाम सुना होगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये किसका है? भारत सरकार का है, मतलब केंद्र सरकार इस पर कानून बना सकती है। मुद्रा, आपने भारतीय रुपया सुना होगा, ठीक है, आपने ये नहीं सुना होगा बिहारी मुद्रा, मतलब बिहार मुद्रा, उत्तर प्रदेश का मुद्रा, पंजाबी मुद्रा नहीं सुना होगा। क्यों? जो मुद्रा है वो अलग अलग। जैसे मान लीजिए अगर मुद्रा राज्य का विषय होता तो हो सकता है यूपी में किसका फोटो होता, किसी ए बंदे का फोटो होता, बिहार में किसी और बंदे का, बी बंदे का फोटो होता, अलग अलग होता। लेकिन भारत में एक प्रकार का मुद्रा है, इसीलिए सब पे गांधी जी मिलते हैं। क्या मिलते हैं? गांधी जी। समझ में आ गया। फिर आता है रेलवे, आपने हमेशा सुना होगा भारतीय रेल, ना कि बिहार रेल नहीं सुना होगा, बिहार रेल कभी नहीं सुना होगा, उत्तर प्रदेश रेल कभी नहीं सुना होगा। इसीलिए आप जब ट्रेन में सफ़र करते हैं तो भारतीय रेल आपकी सफल सुफल मंगलमय यात्रा की कामना करती है, क्योंकि यह भारतीय रेल है, ठीक है। इस प्रकार से बहुत सारे विषय, हंड्रेड सब्जेक्ट है इसके अंदर अभी, ठीक है। फिर राज्य सूची में क्या आता है? कृषि आता है। क्या आता है? कृषि, एग्रीकल्चर आता है, पुलिस आता है, जेल आता है, स्थानीय शासन आता है, भूमि आता है, शराब, इसको आप भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? आबकारी नीति। क्या बोलते हैं? आबकारी नीति मतलब शराब। जैसे कि मान लीजिए पूरे बिहार के अंदर अभी शराब बंद है। देखो बिहारियों के साथ परेशानी क्या है, बेचारा पढ़ने के लिए बाहर जाना पड़ता है, कमाने के लिए बाहर, आजकल दारू पीने के लिए भी बाहर जाना पड़ता है। क्यों? वहाँ पर शराब बंद है, ठीक है। और शराब केवल बिहार में बंद है, इस, इस बात का पता चलता है कि शराब किसका विषय है? आपका कि राज्य सूची का विषय है, केवल उसमें राज्य कानून बना सकती है। अगर संसद कानून बनाती है तो पूरे देश के अंदर बैन होता, शराब नहीं पी सकते। दिल्ली में क्या है कि आपको शराब बिल्कुल फ्री है, शराब बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे ऑक्सीजन कम है, शराब ज़्यादा है। आप अगर दिल्ली में एक शराब लेने जाते हो तो एक बोतल फ्री मिलता है, ऐसे बताते हैं, मैंने तो लिया नहीं है, लोग बताते हैं ऐसे। पशुपालन ये किसका विषय है? आपका राज्यों का विषय है। फिर आता है समवर्ती सूची। क्या होता है समवर्ती सूची? कॉन्करेंट लिस्ट बोलते हैं इंग्लिश में से। इसमें क्या होता है, वे जो कानून होता है ना, इसमें दोनों बनाते हैं, राज्य अपने स्तर पे बनाता है और जो संघ सूची है यानी संसद है वो अपने लेवल पे वो कानून बनाते हैं। लेकिन मान लीजिए दोनों में टकराव हो जाती है तो किसकी बात मानी जाती है? आपकी संघ सरकार की बात मानी जाती है। जैसे कि शिक्षा को लेकर कानून बनता रहता है, ठीक है, फॉरेस्ट को लेकर कानून बनता रहता है, मजदूर संघ को लेकर कानून बनता रहता है, जो मजदूर वर्कर होते हैं इनको लेकर कानून बनते रहते हैं। इसमें तीसरा जो होता है अवशिष्ट शक्ति होता है। क्या होता है? अवशिष्ट, ठीक है। इसका मतलब होता है जो तीनों लिस्ट में कहीं पर भी नाम नहीं आया वो किसमें आ जाएगा? अल्टीमेट अवशिष्ट शक्ति में आ जाएगा। और अवशिष्ट शक्ति का मतलब है वो संघ सूची का विषय हो जाएगा, आर्टिकल 248, ठीक है। अब ये 248 बार बार मैं कह रहा हूँ, इसको याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे बताया था ना, वर्चस्व का मतलब होता है दबदबा, ठीक है। लेकिन आप जैसे बोलोगे कि अवशिष्ट शक्तियाँ होता है आर्टिकल 248, टीचर से कहेगा पीछे से कौन बोला है रे, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो एक्स्ट्रा मार्क्स भी मिलते हैं और एक्स्ट्रा थोड़ा इज्जत भी मिल जाती है, इसीलिए चीज़ों को याद करिए। आर्टिकल को जैसे ही मेंशन करोगे आपको जहाँ एक नंबर मिलते हैं, मतलब तीन में से मतलब डेढ़ नंबर मिलते हैं, वहाँ ढाई नंबर मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। आर्टिकल लिखा होना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया। फिर देखते हैं आगे क्या है।
ठीक है, अब देखते हैं सशक्त केंद्रीय सरकार और संघवाद। सशक्त का मतलब होता है मजबूत, क्या होता है? मजबूत होता है, ठीक है। तो इसमें मैंने बता दिया सशक्त केंद्रीय सरकार। अब आपको सशक्त यानी मजबूत केंद्र क्यों चाहिए, यानी पावरफुल केंद्र क्यों चाहिए? देखिए क्या होता है, मान लीजिए आपका एक क्लासरूम है, क्या है क्लासरूम, ये हमारे प्यारी सी मैडम, ये क्या है हमारी प्यारी सी मैडम और प्यारे प्यारे आप, और आपकी संख्या मान लेते हैं चालीस है, क्या है चालीस है। क्लास को कौन चला रहा है? ये हमारी प्यारी सी मैडम चला रही है, सर भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, ठीक है। ये मतलब टीचर है, ये क्या है, टी से टीचर, न्यूट्रल रहो, ठीक है, ना तो मेल है ना तो फीमेल है, आपको जो मानना है आप मान सकते हैं। ये चला रही है सरकार, मतलब कि आपकी क्लास चला रही है। लेकिन समस्या क्या आ गई, लेकिन ये ढीली ढाली होगी, क्या होगी, ढीली ढाली, कमजोर होगी। अबे ये पढ़ाएगी क्या पॉलिटिक्स, मैं तो खुद पढ़ा दूँ, है ना, बड़ा समझाने आ जाती है। लेकिन जैसे ही स्ट्रिक्ट टीचर आता है, अब भाई खड़ा हो जा, तो सारे बच्चे डर जाते हैं, है ना। यानी इसके अंदर आपको क्या होती है, एकता रहती है क्लास के अंदर, सारे यूनिफॉर्म में आते हो, डरे रहते हो, कुछ फालतू के इधर उधर नहीं करते हो, इसीलिए किसी भी एकता रहती है, अखंडता रहती है। कोई ऐसा नहीं कि पीछे जाके बैठ गए, क्लास आगे चल रही है, जैसे मान लो कि आगे की बेंच खाली है और आप जाके कहो पीछे बैठ के, हम तो भाई पीछे बैठेंगे, मास्टर ना जूते जूते मारेगा अगर वो मजबूत है और ना ढीले पुले होगा, ठीक है भाई बैठ जाए, क्या कर सकते हैं ना। तो आपके स्कूल में ऐसे टीचर जरूर होंगे, एक ढीले होते हैं, एक स्ट्रॉन्ग वाले होते हैं जो मार के सुधाई कर देते हैं। हमारे स्कूल में एक टीचर थे, political science पढ़ाते थे, जब वो पढ़ाते थे ना बिल्कुल सशक्त केंद्र थे, ठीक है, वहाँ पे बिल्कुल सारे बच्चे चुपचाप हो जाते थे। एक ढीले सर थे, ठीक है, नाम नहीं बता सकता सर का, ठीक है, चीज़ समझ में आ गई। तो देश में विविधता होता है, क्या होता है विविधता, धर्म के नाम पर है, भाषा के नाम पर है, ठीक है। तो इसी को बैलेंस करने के लिए आपको मजबूत क्लास चाहिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके अंदर चालीस बच्चे हैं, उसमें से तीस आपके हिंदू हैं, क्या है, तीस हिंदू हैं। अब बोले कि नहीं जी ये तो हिंदू मतलब क्लास बननी चाहिए, या भगवान श्री राम की फोटो लगने चाहिए, सुबह सुबह जय श्री राम के नारे लगने चाहिए, तो क्या होगा, ये गलत है, ये क्या है, गलत हो जाएगा, ठीक है। जब आपका विविधता है, अब अच्छी बात है, लेकिन विविधता का आप फायदा उठाओगे फिर सरकार पिटाई कर देती है। क्या करती है सरकार, पिटाई कर देती है, समझ में आ गया। फिर एकता और अखंडता को सुनिश्चित करता है, जो आपका मजबूत केंद्र होता है एकता और अखंडता, जो देश है वो एक रहना चाहिए, अखंड होना चाहिए, टूटना नहीं चाहिए, देश टूटना नहीं चाहिए। जैसे कश्मीर वाला मुद्दा था, आज देश के, केंद्र सरकार मजबूत था तभी तो ये सारे काम कर गया, अगर नहीं होता तो क्या होता, कश्मीर का मामला वैसे ही चलता रहता है। जो कश्मीर है ना, पूरा जो कश्मीर दिखाते हैं ऊपर तक, हमारा पूरा नहीं है, केवल किताबों में अभी पूरा है। उसमें जो एल ए सी है वो चाइना का है, ठीक है, एल ओ सी जो है वो पाकिस्तान ने ले रखा है, ठीक है। आने वाले समय में धीरे धीरे वो हमारा आ जाएगा, ठीक है। जो कश्मीर का जो हिस्सा पाकिस्तानियों ने ले रखा है उसे हम लोग कहते हैं गुलाम कश्मीर, क्या कहते हैं, गुलाम कश्मीर। और जो पाकिस्तानियों ने ले रखा है, ठीक है, हमसे मतलब कब्जा कर लिया है उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर, वो कहते हैं आज़ाद कश्मीर। क्या है, आज़ाद कश्मीर कहते हैं, हम लोग उसको पी ओ के कहते हैं। क्या होते हैं, पीओके, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं। इससे विकास जल्दी होता है। अगर आपका मजबूत जो सशक्त केंद्र होगा तो विकास जल्दी होता है। जैसे कि आज जैसे स्ट्रिक्ट टीचर आता है तो आप लोग पढ़ना शुरू कर देते हैं ना, भाई बहुत मारता है पकड़ के, है ना। तो इसीलिए जब आपका मजबूत केंद्र रहता है तो विकास बहुत जल्दी आता है, कोई गड़बड़ी नहीं हो पाती, ठीक है। तो कोई पूछे सशक्त केंद्र क्यों चाहिए, तो विविधता के लिए, एकता और अखंडता के लिए, विकास के लिए। फिर आता है राज्यों पर केंद्र का नियंत्रण है। जो राज्य है ना, यूपी बिहार, जो अट्ठाईस राज्य है भारत में, कितने अट्ठाईस राज्य है, सॉरी भारत में कितने राज्य हैं, तो ट्वेंटी एट। और यूटी कितने हैं, यूटी बोले तो केंद्र शासित, तो आठ है, ठीक है। तो इनके नाम परिवर्तन, जैसे कि यूपी का नाम कुछ और रखना है, सीपी रखना है, यूपी का नाम सीपी रखना है तो कौन करेगा, केंद्र सरकार करेगी, ठीक है। बिहार का नाम तिहार रखना है तो कौन करेगा, कौन अपनी मतलब संसद करेगी, ठीक है। फिर आता है सीमा परिवर्तन, इनकी सीमा चेंज कर सकता है, यानी बाउंड्री चेंज कर सकता है, नाम बदल सकता है, दो राज्यों को मिलाकर एक राज्य बना सकता है, एक राज्य को काट के तीन चार कर सकता है, ठीक है। कौन, केंद्र सरकार, यानी सशक्त केंद्र कर सकता है। तो इस प्रकार से नियंत्रण रखता है, ठीक है। उसके बाद आपातकाल लागू कर सकता है। आपातकाल का मतलब ये होता है अगर जो राज्य है यूपी, बिहार, हरियाणा, पंजाब, छत्तीसगढ़ है ना, वो संविधान के हिसाब से काम नहीं करती है तो राष्ट्रपति वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लागू कर देता है। इसी को बोलते हैं हम आपातकाल बोलते हैं। आर्टिकल तीन सौ छप्पन में दिया हुआ है। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, आपका राष्ट्रपति करता है, ठीक है। उसके माध्यम से अपना एक वहाँ बंदा एजेंट बैठा देता है रा-, राष्ट्रपति, ठीक है। तो देखते रहे बेटा, अगर जैसे ही ये गलत करते हैं ना, मुझे बस इन्फॉर्म कर दियो, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपका आपातकाल लागू कर देंगे। आईएएस और आईपीएस जो बंदे होते हैं ये राज्यों के अंदर काम करते हैं और केंद्र सरकार के मुखबिर होते हैं। क्या होते हैं, मुखबिर होते हैं। ये हमेशा हर बात किसको बताते हैं, केंद्र सरकार को बताते हैं। इसको हम डीएम कहते हैं, कई बार डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं ना, ये कलेक्टर बोल देते हैं ना, क्या बोलते हैं, कलेक्टर बोलते हैं। ये किसके बंदे होते हैं, सब केंद्र सरकार के बंदे होते हैं, ठीक है। आईपीएस होते हैं, आई, आईएएस होते हैं, आईपीएस, ये सब किसके होते हैं, केंद्र सरकार के होते हैं, राज्यों में काम करते हैं। और राज्य सरकार इनको हटा भी नहीं सकती है, राज्य सरकार इनको हटा नहीं सकती, ना कंप्लेन कर सकती है, ठीक है। फिर आता है भारतीय संघीय व्यवस्था में तनाव। अब देखो जैसे कि सात फेरे होते हैं ना, शादी करते हैं तो सात फेरे लेते हैं ना। जैसे मुसलमान में क्या होता है, तीन बार कबूल बोलते हैं, हिंदू धर्म में सात बार वो क्या बोलते हैं, फेरे लेते हैं और सात वचन देते हैं, तब भी हमारे तनाव आ जाते हैं, हमारे संबंध खराब हो जाते हैं, ठीक है। वैसे ही हर चीज़ें लिखी हुई है संविधान में, तब भी हमारे तनाव आ जाते हैं, खराब हो जाते हैं संबंध, है ना। समय के साथ हर चीज़ बदलता रहता है। तो जो केंद्र का संबंध है राज्य से, ये समय पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है, समय पर निर्भर करता है। आप बड़े हैं ना मैं बड़ा हूँ, सबसे बड़ा है क्या है, समय। समय डिसाइड करता है कि आप कैसे होंगे। तो उन्नीस सौ तिरासी के अंदर में एक सरकारी आयोग बना था ये देखने के लिए केंद्र और राज्य का संबंध कैसा है, ठीक है, उन्नीस सौ तिरासी में। लेकिन इससे पहले क्या है, मैंने बताया केंद्र और राज्यों का संबंध किस पर निर्भर करता है, समय पर, किस प्रकार की इंडिया में पॉलिटिक्स है। 1950 से लेकर 60 तक हमारे राज्यों के संबंध और केंद्र का संबंध बिल्कुल बढ़िया था। केंद्र बोले तो संसद से, दिल्ली से संबंध कैसा था, बिल्कुल बढ़िया था, क्योंकि केंद्र में भी नेहरू की सरकार थी यानी कांग्रेस थी, और सभी राज्यों के अंदर केरल को छोड़कर सभी राज्यों के अंदर किसकी सरकार थी? कांग्रेस की सरकार थी। कुछ गलतियां होगी? बिल्कुल नहीं होगी। आपका बनाया हुआ मॉनिटर आपके साथ कभी धोखा करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा, वो कभी धोखा देगा ही नहीं, तो उनकी लड़ाई भी नहीं होगी। जैसे लेकिन जैसे ही दूसरा मॉनिटर बनेगा फिर तो दिक्कत हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। 1980 के बाद से ना कांग्रेस गिरने लगी। जैसे मान लीजिए ये है अपना कांग्रेस, ये क्या है? कांग्रेस लाइन। कांग्रेस 1960 तक ना ऐसे थी, कैसे थी? ऐसे थी, यहाँ पर थी, तो कोई दिक्कत नहीं था। 60 के बाद से ना डिक्लाइन होनी शुरू कर दिया, यानी कांग्रेस की जो सरकारें थी राज्यों के अंदर गिरना धीरे धीरे शुरू हो गया। जैसे ही गिरना शुरू हो गया, अलग अलग राज्यों में अलग अलग सरकारें बनी, तो केंद्र से और उनका जो रिश्ता था वो खराब होने लगा। 1980 के बाद कांग्रेस खत्म हो गई, 1980 के बाद कांग्रेस बहुत गिर गई और आज ऐसी स्थिति है भारत में 28 राज्य है, शायद 28 में से 3 या 4 के अंदर ही कांग्रेस की सरकार है। अगर मैं सही से याद कर पाऊँ तो कहाँ कहाँ कांग्रेस की सरकार है, शायद गोवा के अंदर भी है, शायद गोवा के अंदर है और एक दो जगह और है कांग्रेस की सरकार है। लेकिन कांग्रेस की सरकार बिल्कुल जीरो हो चुकी है, बिल्कुल नील बट्टा सन्नाटा हो चुका है। तो संबंध भारत के इसलिए, मतलब जो केंद्र और राज्य के संबंध इसलिए अच्छे हैं क्योंकि केंद्र में भी अभी बीजेपी है, 2022 में बात करें तो बीजेपी है और राज्यों में भी बीजेपी है, इसीलिए संबंध अच्छे हैं। लेकिन जैसे ही केंद्र की सरकार अलग होगी और राज्यों की सरकार अलग होगी, लड़ाइयाँ फिर से शुरू हो जाएगी। क्यों? केंद्र सरकार को चाहिए, मतलब केंद्र सरकार पैसे नहीं देती, राज्य सरकारों को पैसे नहीं देती, इसीलिए इनकी लड़ाइयाँ चलती रहती है। अधिकार नहीं देती केंद्र सरकार, यानी कोई फंड नहीं पास करती। जैसे मान लीजिए दिल्ली में किसकी सरकार है, मतलब कि यूनियन में, संसद में किसकी सरकार? बीजेपी की। बंग, पश्चिम बंगाल के अंदर किसकी सरकार भाई? आपकी टीएमसी, मतलब तृणमूल कांग्रेस की सरकार है, ठीक है। यूपी में किसकी सरकार है भाई? योगी की सरकार है, मतलब बीजेपी पार्टी की सरकार है। अब मोदी सरकार क्या कर सकती है, केंद्र सरकार मान लीजिए सौ सौ रुपये दोनों को देने थे, इसको तो सौ रुपये दे देगी, इसको देगी चालीस साठ रुपये, क्या देगी साठ रुपये, तुम हमारे विचार वाले नहीं हो। तो इस प्रकार लड़ाइयाँ शुरू हो जाती है। समझ में आ गया कि नहीं आया? 1980 के बाद, 90 के बाद तो कांग्रेस खत्म सी हो सकी थी, ठीक है। ये पार्ट नंबर टू था, पार्ट नंबर थ्री में मिलेंगे। देखिए जो।